जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करे और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ janmashtami के बाद भगवान श्री कृष्ण का जो छठी जो है वो मनाया जाता है। तो छठी जो है वो कब मनाएं, किस दिन मनाएं, हमें छठी 31 अगस्त को मना को मनाना है या 1 सितंबर को मनाना है, कब मनाना है, किस दिन मनाना है, तो संपूर्ण जानकारी जो है वो इस वीडियो में आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और आप सबको बता देती हूँ भगवान श्री कृष्ण के जन्म के उपरांत जो छठी का कार्यक्रम है वो आपको किस दिन करना है। देखिए, जो janmashtami का पर्व है वो 26 अगस्त को दिन सोमवार को पूरी विधिवत रूप से किया गया। तो जो छठी है, जब हम किसी बच्चे का जन्म करवाते हैं, जिस दिन बच्चे का जन्म होता है उसके छठे दिन छठी की जो परंपरा है वो निभाई जाती है। तो 26 अगस्त को भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ, इस हिसाब से 31 अगस्त को भगवान श्री कृष्ण की जो छठी है वो मनाई जाएगी। दिन जो है वो शनिवार पड़ने वाला है। 31 अगस्त को दिन शनिवार को भगवान श्री कृष्ण की छठी जो है वो मनाई जाएगी। 26 अगस्त के अनुसार अगर आपने 26 अगस्त को janmashtami का पर्व मनाया है तो आपको 31 अगस्त को दिन शनिवार को भगवान श्री कृष्ण की छठी का कार्यक्रम जो है वो मनाना है। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग, जैसे कई जो उनके पास समस्याएं हैं वो आ गई थी, तो ऐसे में बहुत सारे लोगों ने 27 अगस्त को दिन मंगलवार को अगर janmashtami का पर्व मनाया है तो ऐसे लोग 1 सितंबर को दिन रविवार को भगवान श्री कृष्ण की जो छठी है वो मना सकते हैं। और बहुत सारे लोगों के मन में ये प्रश्न आता है कि छठी जो है वो हमें किस दिन मनानी चाहिए, पाँचवें दिन मनानी चाहिए, छठे दिन मनानी चाहिए। तो देखिए, विधान जो है वो छठे दिन का ही होता है। जिस दिन बच्चा जन्म लेता है उसी दिन से काउंट करते हैं, उसी दिन से गिनना प्रारंभ करते हैं। और छठवें दिन, जैसे कि मैं आपको बता दूं कि 26 अगस्त को भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ, जैसे कि janmashtami का पर्व मनाया गया, तो 26 अगस्त जो है वो पहला दिन हो गया, उसके बाद 27 अगस्त दूसरा दिन हो गया, उसके बाद 28 अगस्त तीसरा दिन हो गया, 29 अगस्त को चौथा दिन हो गया और 30 अगस्त को पांचवा दिन और 31 अगस्त को छठवां दिन जो है वो पड़ रहा है। इसी प्रकार से जो छठी का कार्यक्रम है भगवान श्री कृष्ण की वो 31 अगस्त को दिन शनिवार को पूरी विधिवत रूप से मनाया जाएगा। लेकिन अगर आपको किसी भी प्रकार की समस्या से गुजर रहे थे और आपको नहीं पता चला या जो भी है, आपने 27 अगस्त को भगवान श्री कृष्ण का जन्म मनाया है तो आपको जो छठी का कार्यक्रम है वो 1 सितंबर को दिन रविवार को रखना है। जिस दिन आपने janmashtami का पर्व मनाया है उसी दिन, वैसे janmashtami का जो पर्व है वो जो रोहिणी नक्षत्र है या जो शुभ मुहूर्त है वो 26 अगस्त को ही था, लेकिन अगर आपने 25 को, 26 को, 27 को जिस दिन भी मनाया है उसके उसके छठवें दिन जो है वो छठी जो है वो मनाई जाएगी। लेकिन अगर सही डेट बताऊं तो सही डेट जो है वो 31 अगस्त को दिन शनिवार को भगवान श्री कृष्ण की छठी जो है उसका कार्यक्रम पूरी विधिवत रूप से किया जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ कि ये छोटा सा वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो आप मुझे सपोर्ट करें इस चैनल को सब्सक्राइब करके। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त कर रही हूँ दोस्तों। जय माता दी।